सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
फ्रेंड्स, आप सभी का आपके चैनल theperfectclasses में स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet number 36 discuss कर रहे हैं बच्चों। class 6 की worksheet है, SOCIAL SCIENCE की 25 November 2021 की worksheet है। टॉपिक है बच्चों formation of Panchayati Raj and urban administration, Panchayati Raj तथा नगर प्रशासन का निर्माण। तो देखते हैं पंचायती राज के बारे में पढ़ते हैं। The Gram Sabha is a meeting of all adults, anyone who is 18 years old or more and who has the right to vote is a member of the Gram Sabha who live in the area covered by a panchayat. तो बच्चों इसमें क्या बताया हुआ है कि ग्राम सभा जो है, ठीक है, उसमें एक पंचायत होती है और पंचायत सभी पंचायत में क्षेत्र के जो सभी वयस्क होते हैं जो कि 18 साल से अधिक के हैं, जिन्हें वोट देने का अधिकार है और जो ग्राम सभा के सदस्य हैं, ठीक है, जिन्हें वोट देने का अधिकार प्राप्त हो और जो ग्राम सभा के सदस्य होते हैं और जिनका नाम मतदाता सूची में होता है, ठीक है, उन्हें क्या होता है, उन्हें वो सभी लोग ग्राम सभा में एक मीटिंग होती है, उसमें वो सदस्य उसमें वो आ सकते हैं, उसमें भाग ले सकते हैं, ये बताया हुआ है। नेक्स्ट है every village panchayat is divided into wards I smaller areas. प्रत्येक गांव में पंचायत कई वार्डों में बटी होती है, मतलब कई क्षेत्रों में बटी होती है, इन्हें वार्ड्स बोलते हैं। Each ward elected representative who is known as the ward member. प्रत्येक वार्ड में क्या होता है, एक प्रतिनिधि चुना जाता है जिसे हम वार्ड मेंबर कहते हैं या हम उसे पंच बोलते हैं। All the members of the Gram Sabha also elect a sarpanch who is the panchayat president. ग्राम सभा के सभी सदस्य मिलकर एक सरपंच चुनते हैं जो कि पंचायत का प्रेसिडेंट होता है, मुख्य होता है। The ward panch and the sarpanch form the gram panchayat. जो वार्ड का पंच होता है और सरपंच ग्राम पंचायत से सरपंच चुने जाते हैं। The gram panchayat is elected for 5 years. और ग्राम पंचायत जो होती है वो 5 साल के लिए होती है, मतलब 5 साल के लिए चुना जाता है ग्राम पंचायत के मेंबर्स को। अब आगे देखते हैं, the gram panchayat has a secretary who is also the secretary of Gram Sabha. अब सेक्रेटरी मीन्स होता है सचिव, तो ग्राम पंचायत का एक सचिव भी होता है जो ग्राम सभा का भी सचिव होता है। This person is not elected person but is appointed by the government. ये जनता के द्वारा तो नहीं चुना जाता लेकिन इसे सरकार के द्वारा नियुक्त किया जाता है। The secretary is responsible for calling the meeting of the Gram Sabha and gram panchayat and keeping a record of the proceeding. तो सचिव का काम होता है ग्राम सभा और ग्राम पंचायत की बैठक बुलाना और जो भी चर्चा और निर्णय हुए हैं उनका रिकॉर्ड रखना।
ठीक है बच्चों, अब इधर देख लेते हैं अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन को। अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन नगर प्रशासन। The city is divided into different wards and the ward counselling get elected. पूरे नगर को अलग अलग वार्डों में बांटा जाता है और हर वार्ड से एक पार्षद का चुनाव होता है। ठीक है, all adults living in ward, सभी वयस्क वार्ड में रहते हैं। Anyone who is eighteen years or old or more and who has the right to vote whose name in the voter list elects a councillor. तो बच्चे इसमें क्या बताया हुआ है कि कोई भी व्यक्ति जिसकी उम्र 18 साल या उससे अधिक हो, जिसे वोट देने का अधिकार हो, जिसका नाम मतदाता सूची में हो, वो पार्षद का चुनाव कर सकते हैं। All the councillor together elect the mayor who is the head of the corporation. तो इसमें क्या कह रहे हैं कि सभी पार्षद मिलकर मेयर का चुनाव करते हैं। मेयर को महापौर भी बोलते हैं हम। मेयर का चुनाव करते हैं जो निगम का क्या होता है, जो निगम का मुखिया होता है। The councillor and the mayor together constitute the corporator corporation for five years. तो पार्षद और मेयर मिलकर क्या करते हैं, निगम का गठन करते हैं। कितने साल के लिए? पाँच साल के लिए। The complicated decision that affect the entire city are taken by groups of councillor who form committees to decide and debate issues. नगर निगम के कुछ ऐसे निर्णय भी होते हैं जो सारे शहर को प्रभावित करते हैं। ऐसे जटिल निर्णय पार्षदों के समूह द्वारा लिए जाते हैं। ठीक है, इसमें क्या करते हैं, कुछ पार्षद कमेटी बना लेते हैं अपनी समितियां और विभिन्न मुद्दों पर बात करके निर्णय लेते हैं। अब क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं इसके हम क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, how is the election of gram panchayat held. तो ग्राम पंचायत का चुनाव किस प्रकार होता है? तो इसका आंसर यहाँ से आप निशान लगाएंगे, यहाँ से देखिए एवरी विलेज से यहाँ से लेकर और यहाँ तक। ठीक है, इसमें आप लिखेंगे every village panchayat is divided into wards smaller areas. प्रत्येक गांव में एक पंचायत होती है जो छोटे क्षेत्रों में वार्ड में बटी होती है। Each ward elect a representative who is known as the ward member. प्रत्येक वार्ड से एक प्रतिनिधि चुना जाता है जिसे वार्ड मेंबर के नाम से जाना जाता है, उसे पंच कहते हैं। All the members of the Gram Sabha also elect a sarpanch who is the panchayat president. Gram Sabha के सभी सदस्य सरपंच का चुनाव करते हैं जो पंचायत का प्रेसिडेंट होता है। The ward panch and the sarpanch from the gram panchayat. Gram panchayat से सरपंच और पंच का चुनाव होता है। The gram panchayat is elected for five years. Gram panchayat को पाँच साल के लिए चुना जाता है। तो ये आपका आंसर नंबर वन हो गया बच्चों। अब क्वेश्चन नंबर टू और पूछा हुआ है यहाँ पर, how is the municipal corporation elected election conducted. आपसे पूछा हुआ है नगर निगम का चुनाव किस प्रकार होता है। तो इसमें आपको आंसर यहाँ से लिखना है। पहले आप लिखेंगे, देखिए यहाँ से यहाँ तक।
पहले लिखेंगे आप the city divides into different wards and ward councillor get elected. जो शहर होता है वो विभिन्न वार्डों में चुना जाता है, बटा होता है सॉरी, और उसमें वार्ड काउंसलर को चुना जाता है। All adults living in wards, सभी एडल्ट्स जो हैं वार्ड में रहते हैं। फिर उसके बाद आप यहाँ से लिखेंगे, वार्ड के बाद लिख देना इलेक्ट, इलेक्ट्स काउंसलर। फिर उसके बाद all the councillor together elect the mayor who is the head of the corporation. फिर आप लिखेंगे सभी पार्षद मिलकर मेयर का चुनाव करते हैं जो निगम का मुखिया होता है। ठीक है, तो बस यहाँ से यहाँ तक करना था, ये आपको मिलाकर लिख देना आंसर नंबर टू। पहले आपको यहाँ से यहाँ तक लिखना है ऊपर वार्ड तक, फिर वार्ड से नेक्स्ट वर्ड लिखना इलेक्ट्स काउंसलर, और फिर ये दो लाइन लिख देना, तो आपकी worksheet कंप्लीट होगी। बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching.